Good day to all of you. पिछले क्लास में आपने फाइल मेन्यू के कुछ आप्सिंस के बारे में सीखा था. जैसे कि आप जानते हैं या आपकी प्रैक्टिस क्लास है, इस क्लास में आप पिछली क्लास का रिवीजिन करेंगे. क्लास को शुरू करने से पहले कुछ प्रसंद पूछ लेते हैं. क्या आप जानते हैं, अगर आप अपने डोकुमेंट को वेब पेज अथो आप ब्राउजर में देखना चाहते हैं, तो क्या गरेंगे? डोकुमेंट को वेब पेज में देखने के लिए, फाइल मेन्यू के प्रिव्यू इन वेब ब्राउजर आप्शन का उप्योग करेंगे. क्या आप बता सकते हैं कि ब्लैंक स्लाइट में टाइप कैसे करते हैं? टेक्स्टूल की मदद से आप ब्लैंक स्लाइट में टाइप कर सकते हैं. क्या आप बता सकते हैं इंप्रेस डोकुमेंट को किसी दूसर यूजर को सेंड करने के लिए किस आप्शन का उप्योग करेंगे? send option की मदद से अब अपने document को किसी भी दूसरे user को send कर सकते हैं क्या आप बता सकते हैं slide pane impressed के भाग में कहां होता है slide pane impressed की file के left side में होता है क्या आप बता सकते हैं अगर हमें file की जानकारी लेनी हो जैसे की कौन सी file है file saved है या नहीं किस date को file saved हुआ था इत्यादी तो किस विकल्प को उप्योग करेंगे इन सभी जानकारी को देखने के लिए आपको property विकल्प का उप्योग करना होगा अपने computer को on करें impress की file को open करें आए आज की class को शुरू करते हैं आप तीन slide को insert करें पहले slide में कुछ अपने बारे में या school के बारे में लिखें उसकी एगली slide में कुछ Пос Etreal को insert करें या उसके बारे में लिखें और अगली slide में chips को draw करें और उसमें कोई भी design लगाएं आईए वीडियो को देख के सीखते हैं तीन अलग-अलग स्लाइड को कैसे लेते हैं और उसके अंदर ड्रोइंग को कैसे करते हैं सबसे पहले न्यू स्लाइड लेने के लिए आप स्लाइड पे जाएं वहाँ पे राइट क्लिक करें और new slide पर click कर दे तो एक new slide आ जाएगी जैसे का आप वीडियो में देख सकते हैं अभी आप देख सकते हैं यह title slide है इसको blank करने के लिए layout option में जाएँ और यहांसे blank layout को select कर लिए तो जो आपकी slide है वो blank हो जाएगी जैसे का आप video में देख सकते हैं अब हमें इस blank slide के अंदर एक picture को insert करना है उसके लिए सबसे पहले अपने pointer को insert menu पर लेके जाएंगे वहापे click करेंगे box आजाएगा फिर picture option पर click करेंगे और from file option को select कर लेंगे जैसे आप from file पर select करेंगे तो एक box आजाएगा जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं आपको picture जहाँ पर भी save है आप उस location को select कर लें और किसी एक picture को select कर लें जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है हमने यहाँ पर एक picture को select किया select करने के बाद open option पर click कर दिया जैसे हमने open पर click किया जिस picture को आपने select किया था हुआ picture आपके slide पर insert हो जाएगी जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं फिर से नई slide लेने के लिए slide pane पर जाए वहाँ पर right click करें और new slide विकल्प को select कर लें जैसे आप new slide को select करेंगे एक नई slide आजाएगी जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं अब इस slide के अंदर हम shape में से कोई एक shape को draw करेंगे उसके लिए सबसे पहले आपको किसी एक shape को select करना है जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं हमने drawing bar में से एक octagon bevel को select किया यह shape का नाम है और फिर में उसे इस तरीके से drag कर लेंगे जैसे कि आपको वीडियो में दिखाय जा रहा है हमने इस shape को draw किया draw करने के बाद अब हमें इसके अंदर formatting करनी है formatting करने के लिए आपको line and filling option का उफ्योग करना है अगर आप line के style को change करना चाहते है तो आप यहां से कर सकते हैं इसके width को बड़ा सकते हैं यह कम कर सकते हैं जैसे कि आपको वीडियो में दिखाय जा रहा है अगर आप इसके line जो outline है इसके color को change करना चाहते हैं तो वह भी आप change कर सकते हैं किसी भी color को आप select कर लें हमने इसके outline को blue color कर दिया अगर इसके अंदर आपको color भरना है color fill करना है यहां पर अलग अलग परकार का option दिये हुए color का gradient etching bitmap यह अलग अलग pattern अलग अलग style है अगर आपको इसके अंदर color यह design देना है हमने bitmap option को select किया यह एक परकार का design है यहां पर अलग अलग design उपलग है जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं किसी भी एक style को आप select कर लें जो भी style आप select करेंगे वह इस image के अंदर उस design का बनके आ जाएगा जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है इस प्रकार से आप slide के अंदर drawing और picture को insert कर सकते हैं आएए अब अभ्यास सुरू करते हैं सबसे पहले send wicalp का अभ्यास करके दिखायें अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें आएए अब वीडियो के दवारा send wicalp का उपयोग करना सीखते हैं जैसे कि आप जानते हैं send wicalp की मदद से आप अपने document को किसी दूसरे user को send कर सकते हैं इसके लिए आपको outlook से link होना जरूरी है तब ही आप किसी दूसरे user को अपने document send कर पाएंगे सबसे पहले file menu पे click करें file menu पे click करने के बाद send wicalp को select करें फिर यहाँ पर document as email option को select करें यहाँ पर आपको अलग-लग options दिखाई दे रहेंगे document as email email as open document presentation इससे आप अपने document को presentation के द्वारा भेज सकते हैं email as microsoft powerpoint presentation अगर आपको इसे powerpoint में convert करना है तो आप microsoft powerpoint में convert कर सकते हैं फिर email as pdf अगर आपको अपने document को direct pdf में भेजना है तो आप इस option को select करेंगे email as pdf हमें इस document as email normal भेजना है तो इसलिए हमने document as email option को select किया जैसे इस पर click करेंगे जो outlook का box है वो open हो जाएगा जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है यह email outlook का option है जहां पर to लिखा हुआ है आप यहां पर देख सकते हैं जो आपको document है वो इस ते attach हो गया है जहां पर to लिखा हुआ है वहां पर किसी दूसरे email किसी दूसरे user का आप यहां पर email id टाइप करेंगे जैसे कि आपको वीडियो में दिखाय जाए रहा है आप example के लिए हमने यहाँ पे pqe.computer6r.org टाइप किया इसी तरीके से आप भी किसी दूसरी यूजर का email अड़ी यहाँ पे टाइप कर सकते हैं और उसके बाद send के button पे click कर देंगे तो यह document दूसरी यूजर को चला जाएगा क्योंकि हमें इस document को send नहीं करना है किसी को इसलिए हम send पे click नहीं करेंगे इससे यहाँ से cancel कर देंगे तो इसके बाद no के option को हम यहाँ पे select करेंगे क्योंकि हमें से save नहीं करना जाते अगर आपको send करना है तो आप send के option पे select कर देंगे आपको document send हो जाएगा तो इस प्रकार से आप send विकल्प का उप्योग कर सकते हैं अब template लगा के दिखाएं अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखी आएए वीडियो के द्वारा template option का उप्योग करना सीखते हैं जैसे कि आप जानते हैं template की मदद से आप पहले से ही कुछ define कर सकते हैं कोई text या presentation या कोई भी file आप पहले से ही उसे बना के save कर सकते हैं और उसे बाद में इसका आप उप्योग कर सकते हैं template बनाने के लिए आपको सबसे पहले file vehicle को select करना है file menu पे click करेंगे तो एक box आजाएगा जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है फिर अपने pointer को templates option पे लेके आना है तो आप यहाँ पे अलग-लग option देख सकते हैं सबसे पहले आपको इसे save करना होगा इसलिए हम इस पे पहले save के option को select करेंगे जैसे आप save के option को select करेंगे तो एक box आजाएगा यहाँ पे new template लिखा हुआ है यहाँ पे आप कोई भी नाम type करें जिस नाम से आपको अपने template को बनाना है हमने cs.1234 इस नाम से हमने template को बनाया फिर ok के button पे click किया जैसे ok के button पे click करेंगे box चला जाएगा इसका मतला भी वो template save हो गया है लेकिन वो सिफ template को option में आएगा अभी पूरी तरीके से template complete नहीं हुआ है इसे complete करने के लिए आपको फिर से file menu पे click करना है अपने pointer को template option पे लेके आना है फिर organize option को आप select कर ले जैसे आप organize option को select करेंगे इस तरीके के आपको एक box दिखाई देगा जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है हमने my template में save किया था तो my template option को select करेंगे यहां पर आप देखेंगे ही जो पहले से आपने save किया था जिस नाम से वो आपको यहां पर दिखाई देगा हमने cs at 1234 के नाम से save किया था हमने इसे select किया select करने के बाद आपको command पर जाना है command पर जाने पर आप यहाँ पर देशते हैं आपको अलग लोग options दिखाए दे रहोंगे delete, edit, import, export क्योंकि हमें इसे export करना है जब export करेंगे तभी हमारा template एक्सपॉर्ट तभी हमारा template complete होगा तो हमने export option को select किया जैसे हमने export option को select किया तो यह save करने के लिए पूच रहा है जहाँ पर भी आप इसे save करना चाहते हैं उस location को आप select कर ले हमने by default desktop को select कर रखा है और फिर नाम को उसी नाम से हमने save कर दिया तो आप देखेंगे जो आप यह template है वो desktop पे save हो जाएगा इसको देखने के लिए आप अपने file को minimize करें आपने file को minimize किया minimize करने के बाद आप देखेंगे जिस नाम से आपने desktop पे save किया था वो template आपको यह पे दिखाई देगा जब आप वहाँ पे cursor लेके जाएगे तो आपको template लिखा हो आएगा अगर आप इससे open करना चाहते है तो double click करके आप इससे open कर सकते हैं या इससे आप कभी भी बाद मे इसका उपयोग कर सकते हैं इस प्रकास से आप template option का उपयोग कर सकते हैं अब आप सभी fax के page की तरह एक format त्यार करके दिखाएं अगर कोई समस्य हो तो आप video को देखें आईए video की मदद से अपने document में से fax format में की fax में कैसे create करते हैं इसके लिए आपको सबसे पहले file menu प को सब्सक्राइब करेंगे एक box ओपन होगा जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है यहाँ पर business facts और personal facts का options दिया हुआ है आप इन message जो भी facts create करना चाहता है उसको select कर लिया फिर facts को select कर लिया next पर click करें फिर type message में जो आप heading देना चाहते है जो title देना चाहते है facts में वह आप यहाँ से दे सकते है जैसे का आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है for your information या news किसी तरीके के आप इनमें से select कर सकते है फिर आप greeting में आप हाई एलो इस तरीके का आप greeting यूज कर सकते हैं complimentary close में आप भी किसी भी option को आप select कर ले जैसे हैं हमने यूर faithfully को select किया फिर next में click करें अगर आप facts में पहले से ही किसी template को जो save है उसे आप अगर insert करना चाहते है तो आप यहां से insert कर सकते हैं या फिर यहां पर make manual changes इस fax template को option को select करके आगे finish पर click कर दें फिर इस पर click करें फिर open copy पर click कर दें जो आपने fax create किया से देखने के लिए जो आपने format create किया है वो आपको इस तरीके से दिखाई देगा जैसे के आपको वीडियो में दिखाय जा रहा है यह fax का format है आप इसको इस तरीके से create कर सकते हैं आप लोगों के कई computer में इस support नहीं करेगा क्योंकि इसके लिए एक software की requirement होती है जो java requirement jre होता है वो software जब आपके computer में install होगा तभी यह सारे options आपको दिखाई देंगे तो इस प्रकार से आप fax option का उप्योग कर सकते हैं अब आप printer setting का अभ्याज करके दिखाएं अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें आईए वीडियो की मदद से सीखते हैं printer setting का उप्योग कैसे करते हैं और printer setting के उप्योग से क्या होता है printer setting की मदद से आप अपने printer को अलग अलग प्रकार से setting कर सकते हैं उसे दूसरे printer से attach कर सकते हैं जो उसके अलग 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 प्रकार की advanced setting है आप उन सारे settings को अपने according कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको file menu पे click करना है जैसी क्लिक करेंगे box open हो जाएगा फिर आपको print setting option को select करना है तो यहाँ पर आप आप देख सकते हैं जैसी print setting option पे click करेंगे तो एक box आ जाएगा यहाँ पे जो आपका printer अटेचल अटेच यहाँ पर आपको आपको शोल करेग सेटिंग कर सकते हैं इसे अजट कर सकते हैं सबसे पहले पेपर आउटपुट का है यहाँ पर कोपी काउंट है आप कितने कोपी काउंट करना चाहता है कितने पेपर आउटपुट वह आप यहाँ से डिफाइन कर सकते हैं ग्राफिक को अप्शन दिया हुआ है आप उसे मैने को black में प्रिंट करना चाहते हैं तो आप यहां से कर सकते हैं अगर आपको नहीं करना तो आप इसे disable कर सकते हैं प्रिंटिंग shortcut में पहला print quality है यहां पर अलग-अलग quality दिया है आप अपने according से define कर सकते हैं normal, fast, best जैसा आपको जैसा आपको चाहिए आप उस quality को आप यहां से select कर सकते हैं फिर यहां पर paper type है यहां by default plain paper select है क्योंकि printing जो भी हो तो plain paper में है इसलिए पहले सी यहां पर plain paper का option दिया हुआ है फिर paper size यहां यहां पर paper का अलग-अलग size दिया हुआ है letter A4 वह आप अपने according चेंज कर सकते हैं फिर print orientation दिया हुआ है कि आपको किस orientation में चाहिए portrait यह landscape वह भी आप यहां से बदल सकते हैं बहुत चाहिए प्रिंटिंग का option दिया हुआ है वह by default पहले सी यह off है यहां पर paper quality का option है print task quick set यहां पर option है default printer setting पहले सी select है यहां पर paper size का option आप कि size में अपने document को print देना चाहते हैं वह आप यहां से change कर सकते हैं जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है यहां पर अलग-अलग प्रकार के size दिया हुए है executive letter legal A4 animal आप अलग-अलग प्रकार के यहां पर size दे हुए है आप इन में से size में भी अपने document को print देना चाहते हैं वह आप यहां से select करके okay का button पर click करेंगे तो वह size select हो जाएगा हमें यहां पर setting नहीं करने इसलिए हमने इसे cancel कर दिया पर type का option दिया हुआ है यहां पर plain paper more पर click करेंगे तो अलग-अलग options यहां पर दिया हुआ है जिस format पर भी आपको चाहिए वह आप यहां से select कर लेंगे यह print quality का है पहले आपको बता देगे कि print quality से क्या होता है आप अपने print किस quality में चाहिए वह आप यहां से define कर सकते हैं normal, best जिस format में भी आपको चाहिए आप अपने coding उसे define कर सकते हैं अगर इन सारे option को save करना चाहते है तो आप ok पर click करेंगे जो भी आप अपने option select किया है वह save हो जाएगा यह save पर click कर दें यहां से क्योंकि हम इसे save नहीं करना यह सिप आपको बताने के लिए बता जा रहा है इसलिए हम यहां पर save नहीं करेंगे अगला option effect का है यहां पर resizing option दिया हुआ actual size print document by default यहां से actual size select होता है अगर आप उसे बदलना चाहते हैं तो आप print document on को select करके जिस size में आपको paper चाहिए यह printing चाहिए आप यहां से select कर सकते हैं पिर यह percentage का option है जो आपका text है वो paper पर कितना बड़ास होना चाहिए वो आप यहां से adjust कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं जो आपका font है उसके size को कम या ज्यादा करना चाहते हैं तो आप अपने font के size को यहां से कम या ज्यादा कर सकते हैं अगला option watermark का है watermark के मुझे साब कुछ paint पर background में कुछ दे सकते हैं जो design होता है वो आप यहां से उसको define कर सकते हैं next option finishing का है इसमें आपको page per seat and poster का option दिया हुआ है कि आपको कितने पर page चाहिए वो आप इसके according यहां से set कर सकते हैं यहां पर orientation दिया हुआ है portrait, landscape, mirror, image जैसे आपको पता है portrait में इसकी height ज्यादा होता है width कम होता है landscape में इसकी width ज्यादा होता है और height कम होता है mirror में जो भी आपको text होगा वो आपको opposite दिखेगा opposite printing होगा तो आप इस effect को भी आप यहां से select कर सकते हैं अगर save करना चाहते हैं तो save पर click कर दें अगला option color का है यहां से जो आपको printing है उसे आप black and white या color में करना चाहते हैं वो आप यहां से कर सकते हैं यहां पर अलग लोग option दिया है color option जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है प्रिंट इन ग्रे स्केल अगर आप ग्रे स्केल में करेंगे तो जो भी आपके जो है प्रिंटिंग वो ग्रे कलर में दिखाए देगा आपको अगर उसे आप हटा देंगे फिर आपको नोर्मल जो color में वो options होगा फिर black and white में है black print अगर black में देना चाहते हैं तो आप black print को select कर सकते हैं तो इस प्रकास से आप color को यहां से change कर सकते हैं फिर okay के button पर click कर दें जो भी आपने setting को change किया है वो यहां से save हो जाएगा अगर आपको settings save करना है तो आप okay के button पर click करेंगे हमें इस setting को save नहीं करना है यह सिब आपको दिखाने के लिए बताया गया था इसलिए हमें से save नहीं करेंगे अगर आप save करना चाहते हैं तो okay के button पर click कर देंगे तो इस प्रकार से आप printer setting को उप्योग कर सकते हैं अब आप अपने page web browser को में लाकर दिखाएं अगर कोई समस्चा हो तो वीडियो को देखें आईए वीडियो को देखकर preview in web browser का उप्योग करना सीखते हैं जैसे कि आप जानते हैं preview in web browser की मदद से आप अपने document को किसी browser में देख सकते हैं आप अपने document को internet की page भी देख सकते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको file menu को select करना है select करने के बाद आपको preview in web browser option को select करना है जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया हमने यहाँ पे preview in web browser को select किया जैसे हमने इसको select किया आप देखेंगे जो यह हमारा document है यह web page में open होगा आप देख सकते हैं जो हमारा document है यह web page में open होगया हमने जिस slide पे काम किया था हुए slide वे document अब हमारे internet की page भी दिखाई दे रहा है यह आपका address बार है अब यहां पर आप options देश सकते हैं first page, back, continue, last अगर आप continue करेंगे तो जितने आपके slide है आप उन slides को देख सकते हैं अगर आपको first page पे आना है तो first page पे click कर दे तो आप पहले slide पे आ जाएंगे तो इस प्रकार से आप preview in web browser की मदद से अपने document को किसी browser में देख सकते हैं अब taskbar में जाके अपनी file को select कर ले तो इस प्रकार से आप preview in web browser का उप्योग कर सकते हैं अब आप सभी अपने standard toolbar के option में से save, open, hyperlink के options को hide करके दिखाएं अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें आएए वीडियो को देखकर toolbar को hide करना सीखते हैं इसके लिए सबसे पहले अपने pointer को standard toolbar के right side में जहाँ पे आपको drop down बटन दिख रहा है इसे control button भी बहुत सकता हैं यहाँ पे लेके आएं वहाँ पे click कर दें और फिर जाके customize toolbar पे click कर दें जैसे आप customize पे click करेंगे तो यहाँ पर अलग-अलग options दे सकते हैं by default toolbar का option पहले से select होता है हमें standard toolbar में से options को hide करना है तो toolbar में यहाँ पर दे सकता है पहले से standard toolbar का option select है अब command में आप देखेंगे जिस जिस option को आपको hide करना है उस option को आपको यहाँ पे unselect कर देना है जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है हमने open option को unselect किया save option को unselect किया हमें hyperlink option को भी hide करना है तो हमने hyperlink option को भी यहां से unselect कर दिया फिर ok के button पर click करेंगे जैसी आप ok के button पर click करेंगे जिस option को आपने unselect किया था वो options standard toolbar में से hide हो जाएगा जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं वे options अभी आपको यहां पर दिखाए नहीं दे रहे होंगे अब यह hide हो चुके हैं तो इस प्रकार से आप standard toolbar के इन options को कोई भी options को आप hide कर सकते हैं अब आप सभी font work gallery की मदद से अपने नाम को लाकर दिखाएं और फिर उसमें अपने अनुसार formatting करके दिखाएं अगर ऐसा करने में कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें आएए वीडियो के दवारा font work gallery का उपयोग करना सीखें इसके लिए सबसे पहले एक slide को insert करें जैसे का आप वीडियो में देखते हैं यहां पर हमारे पास तीन slide है तो font work के लिए में एक नई slide की जुरूत है इसलिए हम यहां पर एक नई slide को insert करेंगे इंसेट करने के लिए आप slide pane पर क्लिक करें और new slide को select कर ले जैसे आप new slide पर select करेंगे एक blank slide यहां पर आ जाएगा अब अपने pointer को drawing बार पर लेके जाए और यह लिखे option जो font work का है उसको select कर ले यहां पर font work के बहुत सारे options आपको दिखाए देंगे जैसे कि आपको वीडियो में दिखाए जा रहा है आप किसी भी एक style को select कर सकते हैं जो आपको पसंद है हमने इस style को इस font work को हमने select किया फिर ok के button पर click कर दिया आप देख सकते हैं उसी format में font work यहां पर लिखा हुआ आ गया अगर आपको इसके जगह अपना नाम या कोई text लिखना चाहते हैं इसके लिए आपको इस पर double click करना है जैसे आप double click करेंगे यहां पर cursor आ जाएगा फिर font work को आप delete करके आप अपना नाम लिख सकते हैं यह school का नाम लिख सकते हैं हमने यहां पर impress to लिखा और बाहर क्लिक कर दिया जैसे हमने बाहर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं उसी style में impress to यहां पर लिखा हुआ आ गया अब यह blue color के dots दिखाए दे रहा है आप इससे drag करके size को कम या जादर कर सकते हैं जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है और इस yellow dots से आप इसको move कर सकते हैं इसको घुमा सकते हैं rotate कर सकते हैं जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है अपने recording इसे adjust कर ल जब यह सेलेक्ट होगा तो आप देखेंगे इसकी प्रोपर्टिय यहां पर सो हो रहा है यहां पर इसके अलग लग ओप्सिंस दिये हुए आप इसको मूव कर सकते हैं इसको अलग लग डिजाइन कर सकते हैं हमने इस option पर select किया, यहां पर matte option को हमने select किया, इस surface option का है, metal option, आप इस format पर भी ला सकते हैं, अगर इसके आपको color change करना है तो आप यहां से color change कर सकते हैं, जैसे के आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहां पर click करके color को थोड़ा से change किया, हमने इसके जो outline का color है, हमने ब्लू कर दिया है, जैसे के आप वीडियो में देख सकते हैं, अगर इसके आपको brightness को कम यह ज्यादा करना है, तो भी आप यहां से कर सकते हैं, यहां पर आलग लोग options दिए हुए हैं, जैसे के आप वीडियो में देख सकते हैं, अगर इससे आप dim करना चाहते हैं, ब्राइट करना चाहते हैं, तो भी आप कर सकते हैं, अगर इससे ब्राइट करना चाहते हैं, तो यहां पर क्लिक करें, जैसे ब्राइट पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं, इसके इफेक्ट हो चेंज हो रहा है, पिर आप इसके पैटरन को चेंज कर सकते हैं इसके style को अगर 3D में से करना चाहते हैं तो आप इसे 3D में कर सकते हैं जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है इन में से जिस भी style को आप सेलेक्ट करेंगे आपका text या जो भी आपने लिखाया है वो उसी format में आ जाएगा यहां से इसके width को बड़ा सकते हैं इसकी shadow को दे सकते हैं जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहे हैं आप इस format में भी कर सकते हैं अगर इसकी सेडों को कम करना है तो आप यहां से कम कर सकते हैं यह अलाग-अलग प्रकार के यहां पर फॉर्मेट देव हुए हैं आप अपने अकोडिंग इसे चेंज कर सकते हैं इसे बदल सकते हैं जैसे आपको प्रसंद आप उसी style में, अपने font work को उसी style में कर सकते हैं, तो इस प्रकार से आप font work gallery का उप्योग कर सकते हैं, अब आप सबी जो options जैसे की save, open, hyperlink, standard toolbar से हटाए थे, उनको वापिस लाके दिखाएं, अगर कोई समस्या हो तो वीडियो के माध्यम से सीखें, जो हमने toolbar को hide किया था, उसे unhide कैसे करते हैं, standard toolbar के option को unhide करने के लिए, आपको सबसे पहले, अपने pointer को standard toolbar के right side में जो control बटन है, जो control बटन है, drop down बटन है, उस पे click करेंगे, फिर customize toolbar पे click करेंगे, तो एक box आ जाएगा जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे पहले से ही toolbar option select है और standard toolbar select है, सिर्फ आपको options, जो options जिने आपने hide किया था, उस option को आपको select करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने open save option को select किया, फिर hyperlink option को हमने select किया, इन option को select करने के बाद, ok पे click कर देंगे, जैसे ही ok पे click करेंगे, तो आप standard toolbar में उन options को check करेंगे, जो options hide होगे थे, वो options फिर से यहाँ पे आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, open, save, और hyperlink, यह तीन options अब यहाँ पे so हो रहा है, तो इस प्रकास से आप इन tools को so कर सकते हैं, आज की कक्ष में आपने पिछली कक्षा का अभ्यास किया, और बाद में आपने font work option के बारे में भी सीखा,